मैं इसको यहाँ से करता हूँ, ये ये चेंज हो जाएगी लाइट। अभी मैं इसके साइड जाऊँगा तो ये दोबारा चेंज होगी लाइट। ये देख रहे हो आप। भाई राम राम सभी ने, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। और आज जो है मैं आपको बताऊंगा भाई Tata Safari के बारे में, नया मॉडल है इसका और ये इसका top model है Accomplished Plus Dark edition. तो भाई सबसे पहले इसकी जो चाबी के बारे में मैं बता देता हूँ आपको। ये इसकी चाबी है, दिखने में काफ़ी अच्छी बनाई है। और ये इसमें लॉक करने का है, ये इसमें अनलॉक करने का है, ये बूट ओपन करने का और बंद भी यहीं तो हो जाएगी। और ये बहुत अच्छे फीचर दे रखे हो, कहीं अंधेरा में अगर गाड़ी खड़ी तो इसको ऐसे प्रेस कर देते हैं, हेडलाइट ऑन हो जाएगी। ये देखो मैं इसको प्रेस कर देता हूँ, ये देखो बहुत बढ़िया फंक्शन है ये इसका। और इसको बंद करना है तो ऐसे बंद भी कर सकते हैं। तो भाई अभी जो इसकी डायमेंशन की बात कर लेते हैं, जो इसकी लेंथ है वो है 4.66 मीटर और इसकी जो चौड़ाई है वो है 1.92 मीटर। इसकी अगर हाइट की बात करें तो हाइट है 1.79 मीटर और व्हील बेस की बात करें तो व्हील बेस है इसका 2.5 मीटर। और इसका ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इसकी है 205 एम एम। अब जो है मैं आपको इसका इंजन के बारे में भी बताऊंगा और इंजन को एक बार दिखा भी देता हूँ और कहाँ से ओपन होता है बोनेट वो भी दिखा देता हूँ। वैसे इसमें सेंसर है गाड़ी में, प्रेस करके और साइड मिरर साथ ही खुल जाए। और ये है भाई इसका बोनेट खोलने का,
Bonnet open, please check.
देखा भाई कितना बढ़िया फंक्शन है। मैडम बैठा रखी भीतर एक। अच्छा अब कर दियो बंद के ओपन करना यो। तो भाई इसमें भी ये मैनुअली दे रखा है, बस ये थोड़ी सी कमी छोड़ दी टाटा इसने भी। हाइड्रोलिक वालों दे देता ना सिस्टम तो बहुत बढ़िया रहता हो। तो भाई इसका जो इंजन की बात करें तो 2000 सीसी डीजल इंजन है और इसकी जो पावर की बात करी जाए तो एक सौ एक सौ अड़सठ बी एच पी है और इसकी टॉर्क की बात करी जाए तो 350 एन एम है। मतलब बहुत बढ़िया दे रखा है सारा सिस्टम इसमें। अब जो इसकी बात करेंगे हम एक्सटीरियर की, एक्सटीरियर की बात करें तो ये इसकी L E D D R L है, पूरी यहाँ से लेके यहाँ तक है। और इसमें जो बहुत अच्छा फीचर दिया वो ये है, अगर जैसे हम गाड़ी, जैसे अभी लॉक है गाड़ी, अगर हम इसको अनलॉक करते हैं तो welcome feature इसमें, ये देखो मैं इसको अनलॉक करता हूँ तो ये पूरी, ये देखो ये welcome feature है इसका। अब ये गाड़ी हमारी अनलॉक हो गई है। अब मैं इसको लॉक करता हूँ तो बाय का भी फीचर इसमें, अब ये लाइट हमें बाय कर देगी, जाओ भाई अपने घर। ये इसका भाई इंडिकेटर हो गया। अब इसकी लाइट की बात करें तो ये जो हेडलाइट इसकी प्रोजेक्टर दे रखा है और ये जो है फोग लैम्प ये भी प्रोजेक्टर दे रखा है और यहाँ पे सफारी की बैजिंग दे रखी जो कि भाई बहुत बढ़िया लग रही है। और जो इसकी शेप दे रखी है लाइट की ये भी बहुत बढ़िया लग रही है। अब ये इसकी जो है सेंसर की बात करें तो एक सेंसर यहाँ पे और एक उस साइड है और ये एडास का रडार भी दे रखा है और इसमें लेवल 2 का एडास है और एक इसका एडास का फीचर वहाँ पे शीशे पे दे रखा है। एक यहाँ पे ये कैमरा दे रखा है जो ये 360 के लिए है और इसमें टू डी लोगो चेंज कर दिया टाटा ने, ये टू डी लोगो दे रखा है। और इसकी ग्रिल आप देख रहे हो कितनी अच्छी लुक दे रखी है। रेंज रेंज रोवर से लुक मिलती है इसकी, बिल्कुल रेंज रोवर स्पोर्ट की सी लुक बना रखी है। तो भाई आप जो है सबसे पहले इसके टायर की बात करते हैं। जो टायर का साइज़ है वो है 245 55 19 इंची का अलॉय आता है। इसके बाद आ जाते हैं हम इसके साइड मिरर पे। साइड मिरर में यहाँ ब्लाइंड स्पॉट के लिए कैमरा दे रखा है और सेंसर था, ये गाड़ी लॉक हो गई है, Automatic है ये। अगर हम इसको लॉक खोल देता हूँ तो मैं ये खुल भी जाएगा, Automatic है पूरा। इसके बाद आ जाते हैं हम इसके हैंडल पे, और ये इसका बॉडी कलर ही हैंडल है इसका, और यहाँ रिक्वेस्ट सेंसर भी दे रखा है, इस साइड भी बहुत बढ़िया फंक्शन दे रखा है ये। और भाई इसमें जो है पीछे भी डिस्क ब्रेक दे रखे है, चारों टायरों में डिस्क ब्रेक है। ये कलर कंपनी नहीं देती है, हमने करवा रखा है इस पर ये बाहर से। तो भाई इसमें जो पीछे है फ्लोटिंग इंडिकेटर दे रखा है, और ये पूरी टेल लाइट दे रखी है जो कि देखने में बहुत ही बढ़िया लग रही है। और ये है इसका पीछे भी लोगो दे रखा है टाटा ने टू डी, और ये है इसके पीछे कैमरा। इसके बाद आ जाते हैं भाई इसमें ये रियर वाइपर दे रखा है, और ये डीफोगर भी दे रखा है, इसमें एक ब्रेक लाइट दे रखी है, spoiler, shark fin antenna, roof rail भी दे रखी है। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये पीछे डीफोगर दे रखा है इसमें, और पीछे दो सेंसर दे रखी है, जरूरत वैसे चार सेंसर की थी, दो दे रखे, एक ये रहा और एक ये रहा। और पीछे ये स्टेपनी दे रखी है इसमें, स्टेपनी पे फुल साइज नहीं है, जो ये टायर है वो उससे छोटा टायर है इसमें। तो भाई अभी अब जो है इसकी बूट की बात कर लेते हैं। टाटा ने बहुत ही बढ़िया फंक्शन दिया है, फॉर्चूनर में भी ना आवे भाई हो। अगर आपके पास चाबी है, ये चाबी मैं रख लेता हूँ जेब में, और हाथ में सामान है तो आप डिग्गी इसे बूट को ऐसे खोल सकते हो। ये फुली Automatic है भाई इसका, जो भाई बहुत ही बढ़िया फंक्शन है, साल में एक आध बार काम आई जावे। और इसकी बूट स्पेस की अगर हम बात करें तो सीट को फोल्ड कर दे तो काफ़ी बड़ा स्पेस मिल जाता है इसमें। भाई इसमें चाहो तो बटन ते भी बंद कर सको, और चाहो तो फिर ऐसे भी पैर ते भी बंद कर सको इसने। Automatic है पूरा ये, मर्जी आपकी, पैर ते करनी है बटन ते करनी है, बहुत ही अच्छा फंक्शन है। तो भाई आप जो है आपको दिखाएंगे गाड़ी को अंदर से, जो कि बहुत बढ़िया बना रखी है। उससे पहले मैं एक चीज़ दिखा देता हूँ, गाड़ी जैसे अनलॉक है तो ये थार की तरह ना कि चाबी देनी पड़ेगी। तो भाई ये है इसके बीच वाली सीट। और सबसे पहले इसकी जो है विंडो की बात कर लेते हैं। विंडो बहुत ही बढ़िया बना रखी है और बहुत ही हैवी है। इसमें जो है भाई ये क्रोम फिनिशिंग दे रखा है इसमें पूरा, ये नॉर्मल हैंडल दे रखे है इसमें। और ये इसके लुक बनाने के लिए भाई ये पूरा लेदर फिनिशिंग है जो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे इसमें लाइट चस रही है, पर लाइट नहीं है इसके अंदर। और खिड़की में स्पेस काफ़ी अच्छा दे रखा है, एक स्पेस यहाँ दे रखा है, आप फ़ोन वोन या कुछ छोटी चीज़ रख सकते हो, पानी की बोतल रख सकते हो, यहाँ कुछ और भी चीज़ रख सकते हो, ताकि स्पेस मतलब मुझे तो बहुत बढ़िया लगा, इसमें स्पेस ज़्यादा दे रखा है। एक स्पीकर भी दे रखा है यहाँ पे, और एक स्पीकर इसमें दे रखा है, दो स्पीकर दे रखे हैं गाड़ी में। ये पियानो फिनिश दे रखा है भाई इसके अंदर, जो इसकी लुक बना रहा है बहुत ही बढ़िया। और ये इसकी Automatic है, और इसमें ये भी कर्टन भी दे रखे हैं।
ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है भाई। और खिड़की में भाई इमरजेंसी लाइट भी दे रखी है। और इसमें भाई पिछली सीट पे जाना है तो लेफ़्ट साइड से ही जाना पड़ेगा, इस साइड से नहीं जा सकते हो आप। तो भाई पीछे जाने के लिए हमने लेफ़्ट साइड आना पड़ेगा और ये ऑटोमेटिक एक बार हमने प्रेस करी और सीट होगी फोल्ड। अब चलते पीछे। तो भाई अगर पीछे स्पेस की बात करें तो मेरी हाइट है पाँच फुट छः इंच, तो हालांकि मैं सही बैठा हूँ और सीट ये एडजस्टेबल नहीं है पीछे वाली, अब ये यहीं पे सेट है तो ठीक है, पर बच्चों के लिए ठीक है, एडल्ट के लिए ठीक नहीं है। और भाई सबसे अच्छी चीज़ इसमें ये दे रखी है, पीछे भी एसी वेंट दे रखा है और इसका कंट्रोल भी यहीं दे रखा है एसी का, पीछे वाले का। बहुत बढ़िया फंक्शन है ये। और भाई ये जो है पीछे एलईडी लाइट दे रखी है इसने पीछे वाली रो में, और यहाँ स्पेस भी दे रखा है इसमें। ये बोतल रख सकते हैं आप, ज़्यादा बड़ी बोतल तो नहीं आएगी, छोटी आएगी इसके अंदर। और भाई पीछे दो यूएसबी पोर्ट दे रखे हैं, एक सी टाइप दे रखा है, एक नॉर्मल दे रखा है। साइड भी है सामान रखने की जगह, पर ये छोटी है, छोटी बोतल आ सकती है, बड़ी बोतल नहीं आएगी इसके अंदर। तो भाई अब जो है मिडिल रो की बात करेंगे हम इसकी। अगर भाई मिडिल रो की बात करें तो बहुत ही बढ़िया स्पेस दे रखा है और ये सीट जो है पूरी एडजस्टेबल है। एडजस्ट करना है तो इसके यहाँ पे दे रखा है भाई इसमें ये, और इसको ऐसे खींचेंगे हम और ये सीट होगी एडजस्टेबल और पूरी रिलैक्स सीट है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है बैठने में, कंफर्टेबल है। और इसमें एक ये हैंड रेस्ट भी दे रखा है और दो इसमें पानी की बोतल रखने के लिए भी स्पेस दे रखा है। और भाई इसके बाद हमें यहाँ थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है और इसमें यहाँ नीचे जो है दो यूएसबी पोर्ट है, एक नॉर्मल है, एक सी टाइप है। और भाई इसकी जो ये लेफ्ट साइड की सीट है इसमें बोस कंट्रोल दे रखे हैं और इसके कंट्रोल यहाँ पे दे रखे हैं, ये दोनों आगे पीछे करनी हो सीट तो इससे आप कंट्रोल कर सकते हो। बहुत बढ़िया फंक्शन दे रखा है ये इसमें। और भाई सीट पॉकेट भी दे रखा है इसके अंदर, ये पन्नी लग रही है इसमें, बाकी है बढ़िया स्पेस इसके अंदर। और ए, एसी वेंट ये दे रखा है यहाँ मिडिल रो के लिए। और भाई इसमें मिडिल जो रो है इसमें भी हमें एलईडी लाइट मिलती है, ये चस गई, बढ़िया फंक्शन दे रखा सारा। और भाई ये है Tata safari top model का डैशबोर्ड, बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसमें जो स्क्रीन है काफ़ी बड़ी दे रखी है। अभी जो आप आगे जाके दिखाते हैं आपको, इसके फंक्शन के बारे में भी बताएंगे। चल तो भाई अब अगली सीट पर चलांगा जो मेन सीट है इसकी। तो भाई ये सेंसर है, इसको प्रेस करना पड़ेगा और गाड़ी लॉक होगी हमारी, अनलॉक थी और ये होगी अब लॉक, अनलॉक गाड़ी हमारी। तो सबसे पहले भाई इसकी जो है विंडो के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे क्रोम फिनिशिंग दे रखा है इसमें पूरा, और ये चारों पावर विंडो कंट्रोल दे रखे हैं, और ये पीछे वाले शीशा लॉक अनलॉक करने का भी दे रखा है, और ये पियानो फिनिशिंग दे रखी है यहाँ पे। और ये पूरा बहुत ही बढ़िया बना रखा है। पीछे विंडो में मैंने बताया था लेदर फिनिशिंग है ये, बट काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और ये नॉर्मल हैंडल, इसका क्रोम फिनिशिंग दे देता तो और बढ़िया लगता। और ये खिड़की में स्पेस देख लो आप, इसमें दो दो बोतल तो अभी रखी है इसमें।
स्पेस की कमी नहीं है Tata Safari में। और ये है साइड मिरर कंट्रोल इसके पूरे दोनों साइड के। तो भाई जो अगर हम इसकी ड्राइवर सीट की बात करें तो फुल ही ऑटोमेटिक है, इसमें मेमोरी फंक्शन भी दे रखा है तीन, और फुली वेंटिलेटेड है और इलेक्ट्रिक है पूरी ये, आगे पीछे करना हो तो पूरी। यहाँ से इसका इंजन स्टार्ट और स्टॉप कर सकते हैं हम। तो अभी जो फ़िलहाल इसको स्टार्ट कर लेते हैं गाड़ी को एक बार। तो स्टार्ट करते तो कुछ इस तरह की स्क्रीन आएगी इसके अंदर, बहुत ही बढ़िया लग रही है ये। तो भाई अगर इसकी हैंडल की हम बात करें तो ये ऊपर नीचे आगे पीछे सारी तरफ से हो जाता है। आ जाता है इसमें आवाज़ के कंट्रोल इस साइड आगे कम ज़्यादा, और ये गाना आगे पीछे करने के लिए आ गया। इस साइड अपना पूरा सिस्टम आ गया है, इसमें क्रूज सिस्टम आ गया है, अडास का आ गया है, पूरा कंट्रोल यहीं पे दे रखा है इसमें। इसको लॉक कर देता हूँ एक बार। और इसका जो टाटा का लोगो है ये डिजिटल दे रखा है इसमें, टाटा ने बहुत ही बढ़िया दिया इसमें सिस्टम सारो। तो भाई ये पूरा डिजिटल दे रखा है इसमें, बहुत ही बढ़िया लग रहा है इसमें ये। इसके बाद अगर हम इसकी स्क्रीन की बात करते हैं तो ये 12.3 इंच की पूरी स्क्रीन स्क्रीन दे रखी है इसमें। और इसमें एप्पल कार प्ले और एंड्रॉयड दोनों ऑटो कनेक्ट है इसमें, वायरलेस है। और इसमें एक यहाँ पे सब वूफर दे रखे हैं। अगर हम इसकी स्पीकर की बात करते हैं तो इसमें सब वूफर यहाँ पे दे रखा है और टोटल 10 स्पीकर दे रखे हैं गाड़ी में। और भाई ये सारा जो है इसमें जो स्पीकर है वो सारे जे बी एल के हैं। उसके बाद अगर हम बात करें इसकी यहाँ पे तो ये सारा टच दे रखा है। अगर गाड़ी ऑन नहीं है तो आपको यह कुछ दिखाई नहीं देगा यहाँ पे। अगर हम जैसे इसकी जैसे एसी ऑन करना तो इसको सिर्फ टच करना हमने, ये एसी ऑन हो जाएगा हमारा। ऑफ करना है तो ये ऑफ हो जाएगा। बहुत ही अच्छा फंक्शन दे रखा है। ये दो सिर्फ मैनुअल दे रखे हैं टेम्परेचर का अप और डाउन करने का। ये डुअल कंट्रोल एसी है इसका पूरा। और ये आप लुक तो देख ही रहे होगे कितनी बढ़िया बना रखी है इसकी टाटा के, टाटा ने। उसके बाद हम आ जाते हैं नीचे यहाँ पे, तो दो यूएसबी पोर्ट दे रखे हैं, एक नॉर्मल दे रखा है, एक सी टाइप दे रखा है। ये वायरलेस चार्जर दे रखा है यहाँ पे। और ये है इसका ड्राइविंग मोड चेंज करने के लिए भाई, अभी फ़िलहाल नॉर्मल में है। अगर मैं इसको चेंज करता हूँ, नहीं नॉर्मल में नहीं, अभी ये है सिटी में, वो वहाँ पे दिखाता मैं। ये देखो अभी सिटी में है, अगर मैं चेंज करता हूँ इसको
Wet mode is activated.
तो ये वेट मोड हो गया। उसके बाद मैं दोबारा इसको चेंज करता हूँ तो ये रफ रोड हो गया।
Rough road mode is activated.
एक बार और जस्ट सिटी में मैंने अभी लगा दिया इसमें, क्योंकि सिटी में चलनी है गाड़ी तो।
Steady drive mode activated.
और उसके बाद इसमें फंक्शन ये आ जाते हैं, नीचे आई तो उतर रहा तो इसको दबा देते हैं, अब गाड़ी अपने आप कंट्रोल करेगी। और भाई ये Automatic transmission दे रखा है, जो पूरा रेंज रोवर स्पोर्ट की लुक दे रखी है इसमें। अगर हम इसको बात करते हैं तो इसको अगर मैं सिर्फ ऐसे करना है, और ये जो है हैंड ब्रेक इसमें इलेक्ट्रिक दे रखा है पूरा, ये है, इसमें मैनुअल नहीं दे रखा। और भाई इसमें ये ऑटो होल्ड का बटन दे रखा है, जहाँ जाओगे वहीं गाड़ी ये होल्ड कर, मतलब रुक जाएगी गाड़ी। उसके बाद यहाँ पे हमें स्पेस मिलता है, पानी की बोतल रख लो या कोई सामान रख लो। और ये आ गया हैंड रेस्ट, इसको ऐसे प्रेस करना पड़ेगा और ओपन हो जाएगा। इसमें ज़्यादा स्पेस नहीं है, कम है।
और इसके अंदर एक हमें यूएसबी पोर्ट मिलते हैं दो, एक नॉर्मल है एक सी टाइप है, और एक ये बारह वोल्ट का आउटलेट भी मिलता है हमें यहाँ पे। और भाई ये यहाँ पे पूरा जो है लेदर स्टिचिंग का काम कर रखा है, बड़ी अच्छी फिनिशिंग दे रखी है इसमें। और ये एम्बियंस लाइट आती है यहाँ पे पूरी, और खिड़कियों में भी आती है, इसमें आती है यहाँ पे। और इसका हम कलर भी चेंज कर सकते हैं पूरा, इसका स्क्रीन में जाके पूरा फंक्शन दे रखा है। और ये इसका ग्लो बॉक्स, काफ़ी स्पेस है इसमें भी, और इसमें एक स्पेस यहाँ ऊपर भी दे रखा है ये वाला। यहाँ पर अपने गाड़ी का कागज वागज जो भी रखना हो सारा आ जाएगा सामान यहीं पे। और भाई जो ये है मिरर, ये यहाँ पूरा ये Automatic है। और उसके बाद अगर यहाँ हम बात करें तो हमें एलईडी लाइट मिलती है। उसके बाद ये दो ऑप्शन मिलते हैं हमें, ये एक तो इमरजेंसी बटन हो गया, उसके बाद जो ये है अगर हम इसको प्रेस कर रहे हैं तो आप Automatic टाटा से कनेक्ट हो जाओगे। अब हम इसकी बात करें तो ये आते हैं भाई इसमें सनरूफ, जो आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग में है। ये ऐसे प्रेस करते हैं हम इसको बटन को, Automatic है ये पूरा। अच्छा ये मैंने कुछ गलत दबा दी, ओके। काफ़ी बड़ी सनरूफ दे रखी है भाई इसमें, और ये पूरे पीछे मून रूफ है इसमें। अभी इसको बंद कर देता हूँ, Automatic है पूरा। हमें वैनिटी मिरर भी मिलता है इसमें लाइट के साथ, बहुत बढ़िया भाई। तो भाई अभी जो मैं इसका कलर चेंज करके दिखा देता हूँ आपको, ये मून लाइट का फंक इसमें है, इसको प्रेस करूँगा मैं और इसमें लाइट कलर चेंज करने का आ जाएगा पूरा। इसको अगर हम आगे पीछे करेंगे तो लाइट चेंज हो जाएगी, मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखो मैं इसको यहाँ से करता हूँ, ये, ये चेंज हो जाएगी लाइट। अभी मैं इसके साइड जाऊँगा तो ये दोबारा चेंज होगी लाइट, ये देख रहे हो आप, बहुत बढ़िया फंक्शन दे रखा है। ये मैंने पूरा डार्क ब्लू कर दिया अभी इसका कलर, अब लग रही है ना कि लाइट है यहाँ। तो भाई अभी जो है Tata Safari की मैं प्राइस की बात करता हूँ तो इसका जो शुरुआती रेट है वो सोलह लाख उन्नीस हज़ार से शुरू है, और इसका जो top model है वो सत्ताईस लाख चौंतीस हज़ार का है। और अगर हम इस मॉडल की बात करते हैं तो ये है सत्ताईस लाख चौबीस हज़ार का, ये 7 seater है। और भाई जो ये मैं प्राइस मैं बता रहा हूँ आपको, ये Ex-showroom प्राइस बता रहा हूँ मैं आपको। और इसी के साथ मैं अपनी आज की वीडियो का भाई एंड करता हूँ। अगर किसी भाई ने कुछ पूछना हो इसके बारे में या मैं कुछ बताना भूल गया हूँ तो कमेंट कर देना, मैं इसके बारे में बता दूंगा। और इसी के साथ अपनी जो वीडियो का भाई एंड करते हैं, और अब मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।